जय हिंद दोस्तों, सुप्रभात। कैसे हैं आप सभी? मैं प्रीति सिंह हाजिर हूं आप सभी के सामने करंट अफेयर की क्लास लेके। तो कंटिन्यू करते हैं करंट अफेयर की क्लास एक प्यारे से मोटिवेशन कोट के साथ कि जब आए हो निभाने किरदार जमी पर, कि जब आए हो निभाने किरदार जमी पर, तो कुछ ऐसा कर चलो कि जमाना मिसाल दे। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की करंट अफेयर की क्लास। पहले ही क्वेश्चन लिया है कि किस देश ने, क्या किस देश ने आईसीसी, किस देश ने दूसरी, किस देश ने दूसरी आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप सन 2021 और 23 जीती है? तो दोस्तों ये जीती है ऑस्ट्रेलिया ने। किसने जीती है? ऑस्ट्रेलिया ने जीती है। अब ये तो आपको हो, याद हो गया कि भाई ऑस्ट्रेलिया ने जीती है, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि भाई जो ऑस्ट्रेलिया है इसकी राजधानी क्या है, इसकी मुद्रा क्या है और इसके वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है। चलिए तो दोस्तों कुछ जीके की जानकारी भी जान लेते हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए ऑस्ट्रेलिया के बारे में। पहला है डियर, अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई ऑस्ट्रेलिया की राजधानी बताइए क्या है, तो डियर आपको पता होना चाहिए ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है केनबरा। क्या है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है केनबरा। अगर हम बात करें कि भाई ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा क्या है, मतलब कि करेंसी क्या है, तो डियर आपको करेंसी याद रखनी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। क्या है? अगर आपसे एग्जाम में ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा पूछ ली जाए तो आप आंसर क्या लगा के आएंगे? आप लगा के आएंगे डियर ऑस्ट्रेलियन डॉलर। क्या? Australian dollar. मूव करते हैं डियर, अगर आपसे राष्ट्रपति पूछ लिया जाए कि भाई ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रपति बताइए वर्तमान में कौन है, तो डियर राष्ट्रपति हैं एंथनी एल्बनीज। कौन है? एंथनी एल्बनीज ऑस्ट्रेलिया के वर्तमान में राष्ट्रपति है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं डियर, जो कि है कहां पर पहला, क्या है क्वेश्चन, कहां पर पहला जनजातीय खेल महोत्सव संपन्न हुआ है? कहां पर पहला जनजातीय खेल महोत्सव संपन्न हुआ है? तो डियर ये हुआ है भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर में पहला खेल, खेल महोत्सव का क्या हुआ है, महोत्सव संपन्न हुआ है। क्या है क्वेश्चन, कहां पर पहला, फोकस करना है आपको, पहला जनजातीय जनजातीय खेल महोत्सव संपन्न हुआ है, तो ये कहां पर हुआ है डियर? ये हुआ है भुवनेश्वर में। मूव करते हैं फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है कौन सा देश दुनिया का पहला डिजिटल सरकारी बॉन्ड जारी करेगा? कौन सा ऐसा देश है, कौन सा ऐसा देश है जो दुनिया का पहला डिजिटल सरकारी बॉन्ड को जारी करेगा? तो डियर ये है इजराइल। कौन जारी करेगा? इजराइल। ये चीज आपको अच्छे से याद कर लेनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, जो कि है दुनिया की सबसे शक्तिशाली क्या है? दुनिया की सबसे शक्तिशाली मतलब कि पावरफुल हाइपरसोनिक पवन सुरंग, क्या फोकस करना है? पवन सुरंग पे कहाँ खोली गई है? अगेन रिपीट कर रही हूँ डियर क्वेश्चन, दुनिया की सबसे पावरफुल मतलब कि शक्तिशाली हाइपरसोनिक पवन सुरंग कहाँ खोली गई है? तो डियर ये खोली गई है चाइना में। ऐसे जो काम होते हैं ना वो चाइना ही करता है, तो चाइना ने खोली है सबसे शक्तिशाली हाइपरसोनिक सुरंग। ये अगर आ जाए कि भाई सबसे शक्तिशाली हाइपरसोनिक पवन सुरंग कहाँ पर खोली गई है या किस देश ने खोली है, तो आप क्या लगाएंगे? चाइना ने। और डियर चाइना के बारे में एक चीज और ध्यान में रखेंगे, दुनिया का सबसे बड़ा कार निर्यातक भी कौन बन गया है? ये भी चाइना बन गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं जो कि है किस देश के पूर्व राष्ट्रपति, क्या है क्वेश्चन, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति पर गोपनीय दस्तावेजों के, फोकस करना है गोपनीय दस्तावेज पे, गोपनीय दस्तावेजों के मामले में अभियोग, अभियोग लगाया गया है। तो डियर ये लगाया गया है यूएसए पे। और कुछ इसी टाइप का क्वेश्चन डियर इस बार यूपीपीसीएस में भी पूछा गया था, तो इसलिए आपको ये क्वेश्चन अच्छे से याद कर लेना है। क्या पता किसी ना किसी स्टेट लेवल पीसीएस में या फिर जो भी अभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होने वाले हैं उनमें ये क्वेश्चन बन जाए। क्या है क्वेश्चन, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति पर गोपनीय दस्तावेज, जो हम मतलब गोपनीय का मतलब क्या होता है, जो हम छुपा के रखते हैं, कोई महत्वपूर्ण दस्तावेज जो होते हैं कि भाई ऐसे उजागर नहीं कर सकते, गोपनीय दस्तावेज, गोपनीय दस्तावेजों के मामले में अभियान लगा, अभियोग लगाया है। किस पर अभियोग लगाया है? तो ये अमेरिका ने, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगेन रिपीट कर रही हूँ, को किस देश के पूर्व राष्ट्रपति पर गोपनीय दस्तावेजों के मामले में अभियोग लगाया गया है? तो यूएसए के राष्ट्रपति पर लगाया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं डियर, जो कि है भारत और किस देश के राष्ट्रीय रक्षा बलों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास, कौन सा, एक्स एक्वेरिन, एक्स एक्वेरिन का बारहवां संस्करण शुरू हुआ है। तो डियर आपको ध्यान में रखना है मालद्वीप, भारत और मालद्वीप के बीच कौन सा संयुक्त सैन्य अभ्यास शुरू हुआ है? एक्स एक्वेरिन अभ्यास शुरू हुआ है। अगर पूछ ले कि भाई ये इनका कौन से नंबर का संस्करण है, तो ये बारहवें नंबर का संस्करण है। अब डियर बात करते हैं मालद्वीप की कि भाई जो मालद्वीप है इसकी राजधानी क्या है। तो डियर आपको राजधानी भी याद रखनी है, मालद्वीप जो है उसकी राजधानी है माले। क्या है? मालद्वीप की राजधानी है डियर माले, ये आपको ध्यान में रखना है। बात करते हैं मुद्रा की, अगर आपसे पूछ लें कि भाई मालद्वीप की मुद्रा बताइए, करेंसी बताइए क्या है, तो डियर मालद्वीप की जो मुद्रा है वो है मालद्वीपीय रुपया। क्या है? मालद्वीपीय रुपया यहाँ की मुद्रा है, ये आपको अच्छे से याद करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं जो कि है कहाँ पर, कहाँ पर पहला जनजातीय खेल महोत्सव संपन्न हुआ है? तो ये मैंने यहाँ पर भी कराया था आपको। अगेन अगेन किस तरीके से क्वेश्चन घुमा फिरा के दे देते हैं ना, जैसे डायरेक्ट पूछ ले कि भाई कहाँ पर पहला जनजातीय खेल महोत्सव संपन्न हुआ है, तो डियर आप क्या लगाएंगे? भुवनेश्वर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, जो कि है किसने फीफा अंडर ट्वेंटी, क्या है, किसने फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप का खिताब जीता है? ये काफी महत्वपूर्ण है डियर, फीफा विश्व कप से क्वेश्चन बनता ही बनता है, तो आप इस पे थ्री स्टार लगा ले, आपको किसी ना किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्या है क्वेश्चन, अगेन रिपीट कर रही हूँ, किसने फीफा अंडर ट्वेंटी, किसने फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप खिताब जीता है? तो ये जीता है उरुग्वे ने। किसने? उरुग्वे ने। ये आपको ध्यान में रखना है। और किसको हराकर जीता है? इटली को हराकर ये जीता है, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे डियर मूव करते हैं, जो कि है पवन ऊर्जा क्षमता। क्या है? पवन ऊर्जा क्षमता स्थापित करने के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? क्या है डियर क्वेश्चन? पवन ऊर्जा क्षमता, पवन ऊर्जा क्षमता स्थापित करने के मामले में कौन सा स्टेट सबसे ऊपर, मतलब कि शीर्ष पर रहा है? तो डियर ये रहा है गुजरात। कौन सा राज्य रहा है पवन ऊर्जा क्षमता में शीर्ष पर? तो आप लगाएंगे गुजरात। आपको चार ऑप्शन भी दिए देंगे, राजस्थान दे देंगे, गुजरात दे देंगे, मध्य प्रदेश दे देंगे, कर्नाटक दे देंगे, ऐसे करके चार ऑप्शन बनाएंगे। तो आपको ध्यान में रखना है कि भाई पवन ऊर्जा क्षमता स्थापित करने के मामले में शीर्ष पर जो राज्य है वो है अभी कौन है? गुजरात है। ये आपको ध्यान में रखना है। गुजरात ने किसे पीछे छोड़ा है? तो डियर आपको ध्यान में रखना है, गुजरात ने तमिलनाडु को तमिलनाडु राज्य को पीछे छोड़ के ये स्थान हासिल किया है। चलिए अभी मैं आपसे, अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई गुजरात की राजधानी बताइए, तो सभी को पता होगा गुजरात की राजधानी है डियर गांधीनगर। क्या है? गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। अगर बात करें सीएम की, तो सीएम शायद बहुत सारे स्टूडेंट को ना पता हो, तो सीएम आपको याद कर लेना है डियर। गुजरात के सीएम है उपेंद्र भाई पटेल। कौन है डियर? गुजरात के सीएम है उपेंद्र भाई पटेल, ये आपको याद कर लेना है। बात करते हैं गवर्नर की कि भाई गुजरात राज्य के गवर्नर बताइए कौन है, तो डियर आपको ध्यान में रखना है गुजरात के गवर्नर है आचार्य देवव्रत। कौन है? आचार्य देवव्रत। ये चीज आपको सारी गुजरात के बारे में याद कर लेनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। एडीबी और भारत ने किस राज्य में बागानी को बढ़ावा देने के लिए, क्या है क्वेश्चन, एडीबी और मतलब कि Asian development bank, Asian development bank और भारत ने किस राज्य में बागानी को बढ़ावा देने के लिए 130 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो डियर ये क्या है? हिमाचल। हिमाचल और एडीबी ने क्या बागानी को बढ़ावा देने के लिए, बागवानी को बढ़ावा देने के लिए कितने मिलियन डॉलर के ऋण पे समझौता किया है? या तो ये क्या है दोस्तों 130, 130 मिलियन डॉलर, 130 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है। भारत के किस राज्य ने? भारत के हिमाचल राज्य ने और एडीबी ने। ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। किस राज्य में बिहू कुहू, क्या है बिहू कुहू? बिहू सिर्फ बिहू नहीं है, आपको आगे भी ध्यान रखना है। किस राज्य में बिहू, बिहू कुहू उत्सव मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में डियर बिहू कुहू महोत्सव मनाया जाता है। ये चीज आपको याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं जो कि है विश्व पवन दिवस कब मनाया गया? क्या है क्वेश्चन? विश्व पवन दिवस कब मनाया गया? 12 जून को, 13 जून को, 14 जून को या 15 जून को, ऐसे करके ऑप्शन में दिया होगा। तो डियर आपको ध्यान में रखना है विश्व पवन दिवस मनाया गया है 15 जून को। कब मनाया गया है? 15 जून को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं जो कि है डॉक्टर बी आर अंबेडकर पुरस्कार सन 2023 किसे मिला? क्या है क्वेश्चन? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का पुरस्कार सन 2023 में किसे मिला? तो दोस्तों ये मिला है, ये किसको मिला है? योगी आदित्यनाथ जी को। योगी आदित्यनाथ जी कौन है? ये हैं उत्तर प्रदेश के सीएम। ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं जो कि है सत्तावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? क्या है सत्तावनवा, मतलब फिफ्टी सेवेंथ नंबर का ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला? तो डियर ये मिला है दामोदर मोजा को। किसको? दामोदर मोजा को 57 क्या सत्तावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया है। ये आपको ध्यान में रखना है। अब डियर आप एक चीज और याद रखेंगे अरुणाचल प्रदेश के बारे में। अरुणाचल प्रदेश में जो अपने रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह जी ने सियोल पुल का उद्घाटन किया है। अगर ये पूछ ले डायरेक्ट कि भाई सियोल पुल कहाँ पर स्थित है, तो आप क्या लगाएंगे? अरुणाचल प्रदेश में। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। इसका उद्घाटन किसने किया? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। ये चीज भी आपको अच्छे से याद कर लेनी है। चलिए डियर, अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई ग्रीन सिटी अवार्ड किसे मिला है, ये हम पहले current affairs की क्लास में कर चुके हैं, लेकिन नए नए बच्चे जुड़ रहे हैं तो उनको भी ये पता होना चाहिए। अगर आ जाए green city, green city award किसे प्रदान किया गया, तो आप याद रखेंगे हैदराबाद तेलंगाना। ये चीज आपको अच्छे से याद कर लेनी है। मूव करते हैं डियर आज के लास्ट क्वेश्चन पे जो कि है वर्ल्ड। अब बात हो रही है अगर सिंपल आए ना कि भाई ग्रीन सिटी अवार्ड किसे मिला, तो, तो आप लगाओगे हैदराबाद। लेकिन अगर आ जाए कि world tree, world tree सिटी अवार्ड किसे मिला? तो डियर ये मिला था मुंबई को। किसको मिला था? मुंबई को। और ये क्वेश्चन डियर यूपीएससी सीएससी सन 2022 में current affairs में पूछा जा चुका है। तो डियर ये थी आज की क्लास। आप सभी को बताना है क्लास कैसी लगी, फीडबैक जरूर दीजिएगा, आपको कक्षा से कितना लाभ हो रहा है। और अगर कक्षा अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज लाइक कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे सभी स्टूडेंट। और डिस्क्रिप्शन में मैं अपना telegram link डाल दूंगी कल की, मतलब जितनी मैंने क्लास कराई है मैंने आपको उसकी पीडीएफ दे दी है। राष्ट्रपति की क्लास कराई थी पॉलिटी में स्टार्ट, उसकी भी पीडीएफ डाल दी और current affairs की भी डाल दी। अब जो ये current affairs है इसकी भी डियर आपको पीडीएफ शाम तक मिल जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, ये थी आज की क्लास। प्लीज फीडबैक जरूर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें आपको और, अ, मतलब ये तरीका अच्छा लग रहा है या और ज़्यादा डिटेल में करें या फिर क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर ऐसे करके हम अपनी क्लास को करें। जरूर से आप फीडबैक दीजिएगा। धन्यवाद, फिर मिलते हैं आपको अगली नेक्स्ट क्लास में। शुक्रिया।